दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं EDU BAGICHA। हम लोगों ने कल एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर Skeleton System के बारे में पढ़ा था। आज हम उसी से रिलेटेड Muscular system के बारे में पढ़ेंगे। क्योंकि स्केलेटन और मस्कुलर दोनों जब मिलता है तब जाकर एक किसी भी बॉडी का स्ट्रक्चर बनता है। तब इसके बारे में देखते हैं क्या है ये Muscular system, ये पेशीय तंत्र आखिर क्या है। इसको मांसपेशीय तंत्र या पेशीय तंत्र भी कहते हैं। तो देखिए, मांसपेशियां त्वचा के नीचे, स्केलेटल के ऊपर और त्वचा के नीचे वाले जो बीच वाला पार्ट है उसी को कहते हैं। यह संकुचन के फलस्वरूप, ये खिंचाव, फैलना और सिकुड़ना, इसी को संकुचन बोलते हैं। तो संकुचन के फलस्वरूप क्या करता है, अंगों में गति उत्पन्न करता है, ठीक है, एवं शरीर को सुदृढ़ आकृति प्रदान करता है, ठीक है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि हम ये जो मांसपेशियां हैं ये स्केलेटन से किस तरह जुड़ी हुई होती है, तो उसके जुड़े होने के पर हम विचार करते हैं। देखिए, ये तीन तरीकों से जुड़ा होता है। सबसे पहले तो स्केलेटन में बोन और बोन का आपस में जुड़ाव होना ज़रूरी है। तो बोन और बोन आपस में कैसे जुड़ते हैं और उस चीज़ को क्या बोला जाता है, तो देखिए, बोन बोन और बोन जब आपस में जुड़ते हैं तो उसको हम लोग ligament कहते हैं, ठीक है। आजकल अगर किसी का हड्डी वड्डी टूट जाए कहीं गिरने पे, तो डॉक्टर के पास जाने पे क्या होता है, एक्सरे वगैरह कराने के बाद वो कहता है ligament क्रैक है। तो ligament क्रैक है, लोग तो हड्डी टूटना समझता है, ये ligament क्या है, यानी दो हड्डियों के संधि जो है वही क्रैक है, उसी को हम लोग ligament कहते हैं। अब देखते हैं कि वो बोन जो है मसल से किस प्रकार जुड़ा होता है। तो जहाँ बोन और मसल्स आपस में जुड़े हुए होते हैं उस जगह को tendon बोला जाता है, ठीक है। और उसके बाद मसल्स और मसल्स भी आपस में जुड़े होते हैं। जब मसल्स और मसल्स एक दूसरे में जुड़े हुए होते हैं तो उस जगह को क्या बोलते हैं, selexor बोलते हैं, ठीक है। इतना क्लियर। अब देखते हैं कि मांस में उपस्थित प्रोटीन, जैसे हम लोग कल बोन में उपस्थित प्रोटीन पढ़े थे, ओसिन और कार्टिलेज में कॉन्ड्रिन पाया जाता था, तो वैसे ही मांस में उपस्थित प्रोटीन मायोसिन होता है, मायोसिन। और एक और होता है एक्टिन। मायोसिन और एक्टिन दो तरह के प्रोटीन पाए जाते हैं मांसपेशियों में, यही दोनों हैं, मायोसिन और एक्टिन। हड्डी में उपस्थित जो प्रोटीन है उसको बोलते हैं ओसिन। याद करना बहुत मतलब इजी है। देखिए, मांस है तो इसमें मांस से माल लगा दीजिए तो मायोसिन, और मांस हटा दीजिए तो ओसिन, दोनों में रिलेट करके याद कर लेंगे।
अब देखते हैं एक और जो सबसे मेन कारण है, जब हम लोग कभी अपने दैनिक जीवन से संबंधित जब कभी ज़्यादा खेल लेते हैं या ज़्यादा दौड़ लेते हैं तो हमारे मांसपेशियां दर्द करने लगती हैं। मांसपेशियों में ये दर्द होने का कारण एक्चुअल क्या है? तो इस मांसपेशियों में दर्द होने का एक्चुअल कारण यही है कि मांसपेशियों में थकान आ जाना। तो ये मांसपेशियां थकती कैसे है? तो ये lactic acid के चलते मांसपेशियां थक जाती हैं। जैसे दौड़ वौड़ होता है, जैसे आर्मी वार्मी का बहाली में या किसी भी चीज़ में या ऐसे भी दौड़ना है, तो वहाँ लड़के सब क्या करते हैं, एनर्जी ड्रिंक लेते हैं। एनर्जी ड्रिंक पीजिए, ये सब ज़रूरी चीज़ें होती हैं। अब हम लोग देखते हैं कि ये Muscles कितने प्रकार के होते हैं। तो आइए देखते हैं कि ये Muscles बेसिकली तीन प्रकार के होते हैं। ऐसे अगर देखा जाए तो Muscles दो ही प्रकार के होते हैं, जब हम समझेंगे तब पता चलेगा, लेकिन ऐसे आ, तीन प्रकार का माना जाता है। फर्स्ट जो है Voluntary muscles. फर्स्ट क्या है? Voluntary muscles. इसको स्केलेटल Muscles भी कहते हैं। हिंदी में इसका नाम होता है ऐच्छिक मांसपेशियां। तो नाम से ही यह स्पष्ट है कि ये किस तरह की मांसपेशियां हैं। देखिए, हमारे इच्छा अनुसार चलने वाली ये मांसपेशियां हैं। यानी अगर इसका डिफिनीशन देना हो तो वैसी मांसपेशियां जो हमारे इच्छा अनुसार कार्य करती हो उसको हम Voluntary muscles या स्केलेटल Muscles कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हाथ की Muscles, यहाँ हाथ पैर की Muscles, गर्दन की Muscles. अब देखिए, अपने ही इच्छा अनुसार इसको हम इधर घुमाएं, अपने इच्छा अनुसार इधर घुमाएं, तो ये सब जो Muscles हैं ये हमारी इच्छा अनुसार के से चलती है, हम जैसे चाहते हैं वैसे चलती है। तो इस तरह की Muscles जो हैं उसको हम लोग Voluntary muscles कहेंगे या स्केलेटल Muscles कहेंगे। स्केलेटल Muscles कहने के कारण क्या है कि इस Muscles में बोन का सपोर्ट होता है, यानी कि डायरेक्ट अगर इस लैंग्वेज में भी अगर कहें कि ये इस मसल में बोन पाई जाती है। अब ये हाथ है तो देखिए, तो इसमें Muscles तो है बट इसमें बोन्स भी तो हैं। बोन्स और Muscles दोनों का अटैच है, ठीक है। तो इस Muscles में क्या होती है, बोन पाई जाती है। क्लियर। सेकंड नंबर है involuntary muscles. Involuntary muscles या इसको हम लोग Smooth muscles भी कहेंगे। Smooth muscles क्यों कहेंगे? इसके अपने मतलब इतना ये चिकना होता है, सॉफ्ट होता है, जिसके चलते हम इसको Smooth muscles कहेंगे। इसका निक नेम है, ऐसा समझिए। इनवॉलंटरी का मतलब होता है अनैच्छिक मांसपेशियां, यानी वैसी मांसपेशियां जो हमारे इच्छा के अनुसार कार्य नहीं करती हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल देखेंगे लंग्स, किडनी, यहाँ डाइजेस्टिव सिस्टम भी आ जाएगा, अब बताइए कि क्या डाइजेस्टिव सिस्टम ही देखिए, अगर मान लीजिए कि हम खाना खा लिए तो खाना जब अंदर गया तो डाइजेस्टिव सिस्टम का जो पार्ट है, जो उसमें ऑर्गन काम करते हैं, वो तो डायरेक्ट खाना को पचाने में काम करेंगे। ये हमारा इंतज़ार तो नहीं कहेंगे कि ये कहेंगे तब हम पचाएंगे, ऐसी बात नहीं है। इसलिए ये अनैच्छिक मांसपेशी है। लंग्स है तो ये तो सांस लेगी छोड़ेगी, लेगी छोड़ेगी, कि हमारे ऑर्डर का इंतज़ार करेगी नहीं ना। वैसे ही इस तरह की मांसपेशियां हो गई अनैच्छिक मांसपेशियां। थर्ड नंबर जो है cardiac Muscles. पहले ही हम शुरुआत में बोले थे कि बेसिकली तो दो ही तरह की Muscles होती हैं, लेकिन अगर यहाँ तीन मुख्यतः माना जाता है, लेकिन जब समझेंगे तो हमको पता चलेगा कि अगर इसको दो पार्ट में भी अगर विभक्त किया गया होता तो कोई गलती नहीं होती। यहाँ देखिए इसमें बोन नहीं पाया जाता है, अंतर देखिए, इसमें बोन पाया जाता है, इसमें बोन नहीं पाया जाता है, इसमें भी बोन नहीं पाया जाता है। इसका एग्जाम्पल भी हार्ट ही है। ये भी जो है अनैच्छिक की तरह ही काम कर रही है, ये भी तो हमारे इच्छा के अनुसार नहीं काम कर रही है। अब हार्ट है, धड़कना है उसको, तो क्या वो हमारे इच्छा के अनुसार करेगी कि इतना दिन से धड़क रहे हैं आज होल्ड कर देते हैं? ऐसा नहीं ना होगा। तो देखिए इसको भी हम इसी के अंतर्गत रख सकते हैं, लेकिन यहाँ तीन पार्ट में बना दिया गया है। क्लियर? तब हम Muscles के टाइप को समझ गए कि कितने टाइप का होगा, तीन टाइप का। फर्स्ट Voluntary muscles, जिसको स्केलेटल Muscles भी कहेंगे, जो कि हमारे इच्छा के अनुसार कार्य करती है। एग्जाम्पल में देख लीजिए, हाथ पैर गर्दन की मांसपेशियां, इसमें बोन पाई जाती है। सेकंड नंबर देखते हैं involuntary muscles, या इसको Smooth muscles भी कहेंगे, अनैच्छिक मांसपेशियां, ये हमारी इच्छा के अनुरूप कार्य नहीं करती है। जैसे lungs, kidney, digestive system, stomach वगैरह, ये स्टोमक डिपार्टमेंट का है, ठीक है, पेट में पाए जाने वाली, इसमें बोन नहीं पाई जाती है। थर्ड नंबर हम कार्डियक देखें, कार्डियक जिसे हृदयक मांसपेशियां कहेंगे, जो कि हार्ट आता है उसमें, और हार्ट भी अनैच्छिक मांसपेशियां का ही भाग है, क्योंकि वो भी हमारे इच्छा के अनुरूप कार्य नहीं करती। अब हम देखेंगे कि जिस तरह से हमने कुल हड्डियों की संख्या देखी थी लास्ट क्लास में, वैसे ही यहाँ पे कुल मांसपेशियों की संख्या देखेंगे। तो बॉडी में मोर देन छह सौ चालीस मांसपेशियाँ होती हैं, लेकिन इसका ऑथेंटिक कहीं पे लिखा हुआ नहीं है। एन सी ई आर टी के बुक में तो और नहीं लिखा होता है कि हाँ एकदम छह सौ चालीस एक्यूरेट वैल्यू नहीं लिखा होगा, यानी छह सौ से लेकर और सात सौ के बीच में ये होती है, लेकिन ऐसे कहने के लिए हम कहेंगे छह सौ चालीस से अधिक, ठीक है। तो ये हो गई मांसपेशियों की कुल संख्या। अब जैसे हमने हड्डी में पढ़ा था कि सबसे बड़ी सबसे छोटी, वैसे मांसपेशियों में भी देखेंगे कि सबसे छोटी मांसपेशी, सबसे छोटी मांसपेशी का नाम याद रखने वाली बात है, ये stapidius कहते हैं, stapidius, जो कहाँ होती है? कान में। हड्डी भी सबसे छोटी स्टेप्स कान में ही थी और मांसपेशियां भी stapidius कान में ही है। सबसे लंबी और मजबूत मांसपेशी की बात करें तो सबसे लंबी और मजबूत मांसपेशी sartorius होता है, जो कि जांघ की हड्डी मांसपेशी है। हड्डी में भी जांघ की ही हड्डी थी फीमर सबसे लंबी, यहाँ भी वैसे ही है। सबसे बड़ी मांसपेशी की बात करें, सबसे बड़ी मांसपेशी तो ये हो जाएगा gluteus maximus. Gluteus maximus याद रखने के लिए सिर्फ हम लोग मैक्सिमस से भी काम चला सकते हैं। ये मैक्सिमस कहाँ होता है? gluteus maximus कूल्हा पर, जहाँ पीछे डॉक्टर इंजेक्शन देते हैं ना, वह उसी जगह का मांसपेशियाँ है जिसको मैक्सिमस, gluteus maximus कहेंगे, ठीक है। तो ये हो गई gluteus maximus. ये तीन चीज़ याद रखना है। अब देखते हैं कि इसका कार्य एक्चुअली है क्या। तो जैसे हम लोग ने जस्ट अभी पढ़ा कि दो तरह की प्रोटीन पाई जाती है मांसपेशियों में, एक एक्टिन और दूसरा मायोसिन। तो एक्टिन और मायोसिन ये दोनों प्रोटीन हैं। अब देखिए ये काम कैसे करती है, क्या काम होता है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ बाइसेप्स अगर की बात करें तो हम लोग ऐसे ऐसे बार बार करते हैं, जो जिम्नास्टिक जिम वगैरह जाते हैं वो लोग तो और ऐसे करते हैं। तो आइए समझते हैं, ये एक्टिन हो गई, ये भी एक्टिन हो गई। अब प्रति दो एक्टिन के बीच में एक मायोसिन होता है, फिर एक्टिन, फिर इधर एक्टिन, बीच में myosin, actin actin myosin, actin actin, ऐसे ही एक श्रृंखला बनी होती है। तो जब ये पुश होता है या फिर पुल होता है, पुश पुल चलता है, तो उस समय एक्टिन और दोनों एक्टिन के बीच में मायोसिन होता है। तो मायोसिन का हेड जो है, यानी इसका हेड इस एक्टिन के हेड से टकराता है, ठीक है, और यहाँ पे टकराएगा। जब पुश एंड पुल होगा तो यहाँ पे ये ऐसी संरचना सब में होती है, ठीक है, ऐसी संरचना सब में होती है। और ये हेड टू हेड इसका टकराएगा और टकराने के फलस्वरूप क्या होगा कि यहीं से ए टी पी बनती है। ए टी पी, अब ए टी पी क्या है? तो एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, ये एनर्जी का रूप है, एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट ए टी पी बनता है, ठीक है। अब ये ए टी पी जब खर्च होता है, यानी कोई भी ऊर्जा जब खर्च होती है तो कम होगी, तो ये ट्राइफॉस्फेट है, लेकिन जैसे ये खर्च होगा तो ये ए डी पी में बन जाएगा, तो एडेनोसाइन डाइफॉस्फेट में हो जाएगा बदलकर। लेकिन उससे भी कम अगर हो जाए तो ए एम पी में हो जाएगा, एडिनोसाइड मोनोफॉस्फेट। तो मोनोफॉस्फेट तक नहीं ही होता है संभवतः, ए टी पी से ए डी पी बनता है, वापस ए डी पी से पुनः ए टी पी बन जाता है।
क्योंकि ये प्रोसेस तो कंटिन्यूअस चली चलती रहती है, एनर्जी कंटिन्यू जनरेट होते रहता है। और चूँकि एनर्जी को क्या बोल, उसको तो डिस्ट्रॉय किया नहीं जा सकता है, बस उसका रूपांतरण किया जा सकता है। ये चैप्टर जो है मांसपेशियाँ, ये आपको समझ में आई होगी। इसको देखिए, इंजॉय कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए और हमें लाइक और कमेंट्स देते रहिए, जिसके चलते हम और भी एनर्जेटिक हो सके और और भी एनर्जेटिक रूप में आकर क्लास कर सकें। सो धन्यवाद।